बेटमा के समीपस्त शहीद ग्राम पीर पीपलिया के जहलारा फाटे पर शनिवार देर शाम भीशन सरक हास्ता हो गया जहां तेज रबतारकार ने बाविक सावार को पिछे श्टकर मार दी जिसमें मौके पर ही तीन बाविक सावार में से दोग की मोथ हो गई मौके पर पहुची बैटमा पुलिस ने शवों को बैटमा रवाना किया बैटमा से करीब 3 किलो मिटर दूर इंदोर अहमदाबाद रास्टिय राजमार्ग पर हुए इस भिशन सडक हाथसे में अस्पताल ले जाने के दोरान बाइक सवार तिसरे वैक्ती ने भी दम तोड़ दिया प्राप्त जानकारी के अनुसर स्विफ्ट कार डिजायर घटा बिलोत की और से तेजगती में आ रही थी इधर दो पर यह वाहन में सवार तिन वैक्ती बेटमा से अपने काम करके गाउं जहलारा जा रहे थे क्रॉसिंग के दोरान कार की टकर से तिनो बाइक सवार की मौके पर ही मौध हो गई घटना के बाद कार भी पल्टी खाकर सडक के नीचे जागिरी प्रतेक्ष दर्शियों ने बताये की कार सवार नशे में थे घटना के बाद से कार चालक वो उसमें सवार वेक्ती फरार है वही कार में शराब की बोतले गलास और नमकिन भी पाया गया बैटमा इंदावर से राजन सुरीवन्शी की रिपोर्ट अच्छ उच्छ अच्छ रहा थे अच्छ वो बाद मतलब तरवाले उदर सा आ रहे थे हैं हमारा जाओं के इदर तीन बंजे थे हां उनको आजा किलीमेटर से घसके हां रंग साइड से हां ले जागे इस तरह से उनकी आलत खराब हुए है इनो इस पायट पे घत्म होगया जिसके बाद में तार में तारू चकना और घार मंधन उसको जो भी बोलते हैं नमकीन मिला उस में और गाड़ी के ड्रावर है वह सब भक्तु के यहां से थाल मृधने वाले के नाम बताएंगे अक जगनात हमारे गाउं के है वह भी हाई एक सरदार्णा वह भी हमरे गाउं के वो भी हमारा गाउं के तीनों सांथ हो गए इस पार्ट पर हेलो फ्रेंग्स आप देख रहे हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइपोन को दबाना बिलकुल भीना भुले